पूरे के पूरे पूरे प्लॉट को बदल देंगे जहां शो से कुछ बड़े आक्टर्स एक्जिट करने वाले हैं तो वहीं कुछ ऐसे आक्टर्स एंट्री लेने वाले हैं जिनको देखकर आपके दिल की धड़कने बढ़ जाएंगी तो चलिए आपको बताते हैं कि कौन कौन से हैं वो तीन बड़े ट्विस्ट जो शो में डाल देंगे नई जान लेकिन अगर अभी तक आपने हमें सस्क्राइब नहीं किया है तो हमें सस्क्राइब कर लीजियों बेल आइकन को दवाना बिल्कुल भी न भूलें वेल दोस्तों शो के अंतर गोपी और एहम का मिलन होने जा रहा है जी हां गोपी ये जान चुकी है कि गोपी काका कोई और नहीं बलकि उसके एहम है लेकिन एहम की याददाश जा चुकी है तो आखिर कैसे गोपी एहम की याददाश वापिस लेकर आएगी ये देखना बड़ा ट्विस्ट जीं हां शो के अंदर एंट्री होने जा रही है रुच्छा यानि की राशी की वो राशी जो गोपी की बेहन है वो राशी जो साथ निभाना साथ या सीजन वन की जान थी और राशी आकर गोपी की मदद करने वाली है उसको और एहम को मिलवाने के लिए जी हाँ दोस्तो मेकर्स ने इस चीज का हिंट भी दे दिया है कि शो के अंदर राशी की एंट्री बहुत जल्द हो जाएगी और जैसे ही राशी की एंट्री होगी शो को और भी जादा टी आरपी मिलेगी लेकिन जो तीसरा सबसे बड़ा ट्विस्ट है वो कहीं न कहीं टांस के लिए इनकी और ऐसे में अब वो शो को गुडबाय कर रही है और उनके पूरी की पूरी एक्जिट को भी मेकर्स ने फ्लान कर लिया है शो में रूपल को यानिकी कोखिला को इसले लाया गया था जसे साथ निवाना साथ या सीजन टू की टी आरफी को उठाया जा सके और सीजन बन को सीजन टू से जोड़ा जा सके वेल दोस्तो इस में से किस ट्विस्ट के लिए अब सबसे जादा एक्साइटेड हैं कमेंट्स में हमें जरूर लिख कर बताएं इस वीडियो को लाइक करें और जादा से जादा शेयर करें और अगर अभी तक आपने हमें सस्क्राइब नहीं किया है तो में सस्क्राइब कर ल